तो एक गाइड का होना जब ग्रूप में आप राइड करते हो और जो सबसे आगे होता है जो गाइड करता है उसका होना जब मारने के दिकलता है पीछे वाले को कमांड देता है कि आऊ आगे आओ रुखो स्लो करो आगे आओ तो तो ही चलना पर दाता है और मिरापैला एक्सपीरियन्स है कि इसा राइड़ कर रहा हूं है इससे पहले सोलो राइड तो मैंने कहा कहां नहीं किया यहां पर प्रबें तेट है और यह थ्री आउस है असलाम वालेकुम नमस्कार सस्रीय अख्यालाद आप केम चुकसा का हलो और वेल्कम वनक्खम मराहिद फकिर महम्मद सोलकर आप सब का आप सब के अपने चानल पर हार्दिक हार्दिक सिवागत करता हूँ अपने को आइडिया आएगा क्या कुछ नहीं है तो उस हिसाब से आज एक शॉट राइट करने वाले हैं वाले हैं मैं और शोयब भाई शोयब बोरकर और मैं मैंने कल गाड़ी मेरी सर्वीस के लिए दी थी क्योंकि गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे थे लाइक पहले मैंने शोयब भाई को बोला कि क्यों ना शोयब बाइक शॉट राइट करते तो उसमें आपने को आइडिया आएगा कि क्या कुछ नहीं है तो उस हिसाब से आज एक शॉट राइट करने वाले हैं बहुत दिनों के बाद राइडिंग के इस पेना है मैंने तो अभी हम लालो कॉंप्लेक्स पर मिलने वाले हैं तो फिलाल सुबा सुबा राइट की शुरुवात कर रहे हैं वीडियो में एंटक बने रहे हैं अच्छा व्लॉग देने की कोशिश रहेगी और आज हम लोग जाने वाले या तो गनेज गुले जाएगे या तो फिर कशेली या तो बैठते बस वीडियो में एंटक बने रहे हैं अच्छा व्लॉग देनी की कोशिश रहे हैं तो सस्पेंशन का इशू आ रहा था मुझे तो आप लोग देख सकते हैं सब अभी मैंने ग्रीसिंग हो सब करके लिया है और टायर नहीं मिल रहा था 4000 किलोमेटर पर पहला टायर मेरा तो अभी यह नया टायर मैंने ओर्डर किया और वह पहला वाला टायर मैंने क्लेम में दाला है देखते अपने को टायर मिलता है या नहीं तो यह टायर मैंने चेंज कर दिया है बाकि आगे का टायर सही है क्लज हो थोड़ा सा हाड है अभी मुझे लगता है 6000 किलोमेटर तो भी ये 10,000 km ते को इंजिन थोड़ी सी फ्री हो जाएगी गेर शिफ्टिंग भी थोड़ी सी हाड है तो शोरूम में दिखाया है मैंने पट नहीं हो रहा है उन लोगों से चले अल सेट बहुत दिनों के बाद राइडिंग गेस कोल स्टार्ड मैंने की थी जब सुबा सुबा मैं फजर पढ़ा फजर पढ़ने के बाद मैंने गारी कोल स्टार्ड की थी अभी निकलते हैं लाला कॉंप्लेक्स पर मिलना है शुएब भाई को बिसमल्ला इफ़ान रहीम चलिए सफर की शिरुवात करते हैं तो मैं खाला के यहां पे था सहरी किया मैंने सहरी के बाद फजर की नमाज पढ़ा और नमाज के बाद हम लोगों का रिपोर्टिंग टाइम तस साथ बजेगा और कल रात में हम लोग खाना खाने के लिए गए थे हॉर्समेन ग्रूप से इमरान वस्ता भाई फतीन भाई शुएब भाई और मैं तो तब ही हमारा प्लान बना कि चलिए कल जाते एक राइड करके आते हम फतीन भाई के तब यह ठीक नहीं है इमरान भाई का कुछ परसनल काम आ गया है तो अभी मैं और शुएब भाई हॉर्समेन से यह राइड कंट्यूनी करने वाले हैं बस अभी मुझे वेट करना है शुएब भाई का अल सेट फूल रेडियो कर आए देगा सालो चलिये तो शुएब भाई आ चुके शुएब भाई का इंतजार ता लाला कॉंप्लेक्स पर मिलना था में साथ बज़े का रिपोर्टिंग ता साड़ी साथ हुआ है थोड़ा सा उननीस भीस हुआ है मुझे सोलो राइट का एक्सपीरियंस है शुएब भाई को ग्रूब राइट का एक्सपीरियंस है चलिये तो अभी सफर की शुरुवात हो चुकी है एक शॉट राइट एक चोटी सी राइट अब दी गाड़ी का अकल काम हुआ वो गाड़ी चेक करनी है सस्पेंशन कैसे ह है वाइबरेशन है या नहीं हैंडल बार भी मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा क्रॉस है कि वीडियो में आपको दिख रहा है कि हैंडल बार क्रॉस है अगर हाँ किसी को लग रहा है तो जरूर बताईएगा मुझे ऐसा लगता है राइट हैंड वाला थोड़ा सा क्रॉस है और क्या मज़ा आता होगा यार जब पूरे लाइनप करके निकलते हैं ना विरतनागिरी होर्समें ग्रूप है ना उसमें मुझे ऐसा लगता है कि 45 मिमबर्स होगे तो जब उस सब राइट करते होगे ना पूरा लाइनप करके जब निकलते होगे अलग लेवल का माहूल होता होगा चल यह है और सुबा सुबा निकलने का सुबा सुबा राइट करने का एक अलग ही मज़ा होता है एक अलग ही सुकून होता है और देखते हैं भी शोइब भाई क्या वोलते गनेज गुले जाते या फिर आगे से राइट कर गया आते हैं वहाँ टाइम से सोच रहता है कि कोई राइटिंग ग्रूप हो जिसमें जॉइन करूँ और उसके साथ मैं लॉंग लॉंग रूट लॉंग राइड करूँ तो यह राजीवडा से भाटे जुड़ने वाला ब्रीच यह यह ब्रीच का कलर और पुर्णगड ब्रीच का कलर बिल तुम कहां से हो तुम कहां से हो इसको प्राजी उड़ा के गया तो यह आप जो देख रहे है यह बाटे बीच है और क्रिकेट खेल रहे थे को आपर लोग एक इंस्टा 360 होना बहुत ज़रूर ही है आज के टाइम में जब आपके अज इंस्टा 360 होता है तो एक अलग लेवल का व्यू देखने के लिए मिलता है तो इंशालला लेगे बस आप लोग प्यार दीजिएगा फड़े वीडियो पर अच्छा सपोर्ट दीजिएगा और जब बाइक पर बैटे हो यह वाला जो व्यू रहता ना एक अलग लेवल का सुकून है यार मेरे काड़ी का नाम में सुकून रखने वाला हो तो कि इस पर बैटने के बाद मुझे सुकून मिलता है तो यही पर कई सुकून नाम लिख देंगे हम गाड़ी का नाम होगा सुकून जब एक ग्रूप में आप राइड करते हो और जो सबसे आगे होता है जो गाइड करता है उसका होना लाइक जब ओल टेक मारने के रिए निकलता है पीछे वाले को कमांड देता है कि आओ आगे आओ रुखो स्लो करो आगे आओ तो उस हिसाब से ही चलना पड़ता है और मेर से ले कहां नहीं किया अब लोगों ने देखा कोकंद्रतन सीरीज में कौन-से कौने में नहीं गया मैं यहां के फिर एंगे दो लोग भी ठीक है यार संडे राइड है संडे राइड स्पेशल यह व्लॉग है मुझे अब सातारा जाना है सातारा के बाद सांगली कोलापूर कोकंदरतन सीरीज मुझे अब कंटीन्यू करनी है क्योंकि मेरा बैक पेन अभी ठीक है और बैक पेन का रीजन था मेरे गाड़ी का सस्पेंशन खराब मैं डॉक्टर को बोल रहा हूँ कि मेरे इतनी कम है जे मेरा बैक पेन क्यों हो रहा है और खास मकसद कुछ ऐसा था कि मैंने इससे पहले कोई हिमालियन चलाया नहीं था इसके बाद कोई हिमालियन चलाया नहीं था बस मैंने हिमालियन जो चलाया था वो बस अपनी यही चलाया था और मुझे ऐसा लगता था कि हैसा ही सस्पेंशन है इसका लेकिन जब मैंने दूसरी बाइक चलाया ना तो उसके बाद जब मैंने देखा ना भाई ये तो बिल्कुल अलग लेवल का फील है फतिन भाई की गाड़ी चलाया तो फिर उसके बाद मैंने देखा कि मेरे सस्पेंशन का प्राप्लम मैंने बाधर दो तीन मेकानिक को दिखाया और दो तीन अच्छे राईडर्स को दिखाया उन्होंने गाड़ी पर राईट के और बता है कि अक्छे स्पेंशन गया है आपका वही मैं सोचू वही मैं बोलू कि सला इतनी कम एज में बैक पेन का इशू क्यों हो रहा है और सुस्पेंशन का प्राब्लम था तो करेंगे इंशालला बहुत जल राइड कि यह पावस वाला चड़ यह पुरा घाट सेक्षन है टरन है और वाइटमिन डी भी मिल रहा है हमें सुभासुभा की दूप कि अधिको चा माहोल यार अपना ड्रोन अगर होता ना मेरा ड्रोन मुंबई में जब से मैंने काड़ी ली है तब से मेरा ड्रोन रिपेर के लिए दिया गया है जब ड्रोन फ्लाइ करता हो तो गिंबल श्टक करके आता है और मुझे ऐसा लगता है कि फ्लेक्स केवल टूटी हुई है उसकी तो रिपेर के लिए मैंने दिया है तो अभी मैं जब मुंबई जाओँगा तो रिपेर करके मैं वो ड्रोन लेके आऊँगा तो आप लोग भी अगर आपके पहचान में कोई ड्रोन रिपेर करने वाला हो तो प्लीज कमेंट करने या फिर मुझे इंचना ग्राम पर मैसेज करना और मिट्योर गाड़ी भी बहुत कमफर्टेवल है यार मतलब जिसकी साड़े पाच पाच आठ हाइट है उसके लिए तो बहुत अच्छी गाड़ी है अब जब मैं बैठा वो गाड़ी पर चलाया तो एक अलगी फील ता उसका भी एक नंबर फील है येस येस ग्रूप में राइड करने ये फाइदा औरे ये ये क्या देख रहा हूं मैं ये तो खुछ अलगी देख रहा हूं मुझे अलग रहा है कि ये रस्ता बढ़ाया जा रहा है इस यह भी फील मुझे चाहिए था जो गाड़ी मेरी नहीं थी तब से ऐसा फील नहीं था भी लग रहा है कि मैंने हाँ आफ रोडर ली है क्योंकि मुझे अब कुछ भी ऐसास नहीं हो रहा है एक दम स्मूध जा रही है गाड़ी तो यह ही चाहिए था मुझे तो यह शायद यह रोड बढ़ा कर रहे है और होना भी चाहिए क्योंकि टन बहुत डेंजर टन है आप देख सकते तो यह टन और यह रोड बढ़ा कर रहे है अच्छा है अभी हाल फिलाल मैंने पावस से पास हो और पावस के बारे में मैंने बताया तो लोगों को बहुत खुशी हुई कि आपने हमारा का नौक बहुत प्यारे आपको ऐसी प्यार देते रहे तो लिजिए सुबा सुबा आपका गाव देखिये आप यह Пज पावस का मारकेट है और भी कहा जाता है। यहां से राइट साइड में जाओगे तो पावस गाव है। यहां Sे Agar वेकली बजार लगता है थोड़ा बजार लगता है तो यहां से लेना है हमें राइट टन ग्राम पंचायत गनेश गुड़े अपले सहर्ष स्वागत करीता है अब बहुत चोटे से रस्ते देखो आप देख सकते हैं अब यही रस्ते खूब सूरत जगाओं पर लेके जाते हैं जहां पर चोटे चोटे रस्ते होते हैं जहां पर अक्सर खराब रस्ते होते हैं जहां पर आफ रोडिंग होती है वही रस्ते अक्सर खुब सूरत जगाओं पर लेके जाते हैं यह मैंने अक्सर नोटिस किया है तो इदर से लेफ्ट लेना है में लेकर चलना है तो यह पूरा स्लोप है पूरा उतार है मैं अनदर जाना है और आप लोग यखीन नहीं करोगे कि आम का सीजन चल रहे हैं और मैंने एक भी आम अभी तक खाया नहीं वह चाहे और शिर्फ मालवान काई फिलाता है क्योंकि मैंने बहुत साल गुजा रहा हूं वहां पर अरे वाव और यह गुले बीच तो यह अलग ही माहो ले यहां पर पहली बार आ रहा हूं मैं आप लोग यकीन नहीं करें कि अभी यहां पर गाड़ी रुखाते हैं अल्हम्दुलिल्ला एक घंटा हो चुका है हमें राइट शुरू करके साड़े साथ बज़े हम लोगों ने कुछ लाला कॉंपलेक्स से शुरू किया और उसके बाद अभी हम लोग साड़े आठ बज़े तक यहां पर आये रुक रुक के आये शूट करते हुए तो अभी यहा है यहाँ पर बीच साइड मोग आखे यहाँ पर कैम्पिंग कर सकते पाटी कर सकते यह श्यकलासमेट एकलासमेट बहुत अच्छा फ्रेंड हैं आप लोग देख सकते हम लोग सुभा सुबाये हैं यहाँ पर टैंट है माहूल और दो ने माहूल में और इससक चेंब मेंब अज़ने तुछ लोगों को जो ओल देड़ बसे आटाइना उनको उनको प्राब्बलम उटे है न इदर रहने के लिए तेन में अच्छा यह तो यह तीन कैबिन बना के रख गजा है ह।ो ऐसे कपल के लिए बच्छे के लिए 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 बदे च्छा तो तुम आय रहे हो यह मेरे को फिर्ण बॉर्ददे अपर मेरा बेटे के बड़ी में लेकर तो पूरा यह जा मिली लेकर है यह पर फैमिली रुके थे स्थेख यह दो फेर में आए ऐए उल्से दीन सुभवा गई आ वाए मस्त देगय underside को और विल्कुल बीच के सामने भी है ना को बीच के करीब है गनेजगुले बीच है अच्छा ही तु देको आया मैं ने बादा किया तो कि आपके याँगा अब आग्याओं अगर शाद विब्बाई को टेद विब्बाई परत नहीं है अच्छा है अच्छा है अच्छा है यह ते रस्तप्ट अगर्डाइज शोर बहुत टाइम से देख रहां इंस्टाग्राम पर कभी एसा वाकई में देखा नहीं था तो श्वेब भाई बोले के च्छरे चलते हैं गनेश गु कर लेंचर करना हैं ब्能क्रत श्युक्त में तो ने पर एंचर करना हैं ने विछ बीच पर कि एंट में तो ये बेस्ट ऑप शने यहांपर कुलर भी है बाकि है चार्जिन पर एलेक्टिव सिटी भी है कि याँ अपर ठेंट भी है आप देख सकते हैं और सप्सकों अगर ते अब इदा रात में जब स्टे करोगे ना हाँ जैसे अभी दिन में कैसा शोर रहे तो वे उसके जादे आवाज ने आते पर आबर रात में इतना सुखुन लगता है ना आवाज सुनके सोने के लिए है ना तो यह अपने को भी करना है इंशालला गनेश गुले आके यहां पर रहेंगे थोड़ा वक्त बिताएंगे और एक्डम सेफ इधर कुछ प्रॉब्लम नहीं है कुछ नहीं है ना अंकल 24-7 है कि क्या वंदा है तो यहां पर पूरी फैमिली लेके आये तो यह वाला टेंड काफी बड़ा है ना बहुत बड़ा है इधर बोट आप नहीं सकते हैं लोक सकते हैं अब देख सकते हें इस कभी बड़ा है तत्रवेज़ भी कितने लोगों सो सकते हैं आप अभी यह उपर 5-6 यहैं तो ज्यार्दा लोग रही सथे हैं तो पाच्छे लोग आराम से रहें गए हम बच्छों बिच्छों कैसा था में पूरी फैमिली तो फिर अंदर रहने के बाद इसा गर्मी और फीर होता है या कुलर्स है हम सर्दी के टाम पर डिसमबर में आये ते अच्छा डिसमबर रेंड तो देतें के तो देख सकते हैं यहाँ पर आप अलग माहूल होता है यहां पर तो कोई नहीं बस राइट शुरू किये और उसके बाद हम लोग यहां पर आए और आने नगे बाद बहुत मस्ट लगा मतलब कुछ वक्त हमें यहां पर रुखना ही था हम लोग राइट करके आये तो कुछ वक्त रुखना था यही पर आये और सब देखो मतलब बीच साइड आये हो तो यूनिक कॉंसेप्ट ही है पूरा देखो यहां पर आप लोग बैठके आ सकते हैं अच्छा कॉंसेप्ट है लोग चेर्स देखो कि यहां पर बेटेंट है और यह ट्री आउस है अपर ट्री आउस है जो को अब हमने ओपन किया और आप देख सकते प्राइवेसी भी है कि यह अंदर से जीप है अगर आप अंदर है तो अंदर से जीप है यह अंदर इसके बाद फिर यहां पर भी जीप है और अंदर देखो आप देख सकते कैसा है कि मैंने कि मस्त फिल एक एडवेंचर वाला फिल आएगा आपको यहां पर रोगे तो अगर में किदर ऐसे फॉंक्सेप थान नहीं ने बहुत पिवराज का बहुत पहले से प्लांग का हां तो फैनली उसने किये यह यह लाकि दुसरे स्टेट में जाओगे तुमको किदर ने किदर जान थे यह कंघर तो यहां पर अत्ना किरे में यह यह पर अपने नेज गुले में यह यह रहक हồएता हैं Knights को कहा कर दो मस्त तो यहां पर आसकते फैमिली को अ लेके भी आ सकते दोस्तों के साथ भी आ सकते और संगे तो आप समझ सकते रहा है कि आसके पर की परहेट का मानीज गेट होगे, दुसरा में जे पास्षर के परहेट स्टे मादे पूल्टे बादे बादे पूल बास्केट बादे बास्केट बादे अच्छा, यह सरो आएगा है, अज एक्टिविटीज पन होता था, ओक आधे चेक इन टाइम गाया है, चार वास्ता इंट् burg apprendre बादे औखेंट, यह सरे फ्रिविशा स्टेफ बादे स्टे साइघ रूपर, यह सरी धर विखें होता, यह सरी संहां तो तुम्धे, श्री जे झांडरा, पैकेज के साफ यह विखी, यह ना खुल्म जे मानीज चार व्र॥े mappedहरें, ज्ट estoy वरोभर 1200lets र॥े संपोर्ण योड़ा से यूनिक कॉंसेप्टाइजर तुम्हाला एते या इच इचा सेल तर रतनागीरी पासुन फक्त निफक्त मालावाट टेक 20 किलोमेटर चांतरा वरती आहे 20 किलोमेटर चांतरा वरती आहे तुम्हे यू शक्ता पावसमत नजर तुम्हे आला तर खुब पारडाइश शोर दीपराज भाई वरोबर मालावाट ते 2-3 वर्षा पूरविया में मीटबला भेटलो होतो दीप भाई ओम भाई सर्व एकत्र भेटलो होतो तेवाच तेन सा कॉंसेप्ट होते की काहितरी काराईज है माला तर त्यान अंतर में यूटूबर्स जहोड़ा यूटूबर्स होते थे हैं ते पर अले होते मीटब साथी तेवापन मादला जब मुझे आने गा मोका था माला याइची संदी होती परन्तु काही कामा निमत नमी यह शकलो नहीं तो अगर किसको आना है तो कॉंटेक्ट नम्बर यहाँ पर अगर किसी को आना है ते ज़र क यहाँ पर है तो यहाँ से भी बीच दिखाता आपको कितना पास में तो यह गेट है और देखो कितना पास में यहाँ पर यह बीच है हम लोगों ने अपनी बाइक यहाँ पर पाक किया है इसको अभी दुश्रे बीच अपना के रहे हैं इससे बहुत साफ बीच है यह बीच काफी साफ है ना तो आप देख सकते सब प्लास्टिक की जो बॉटल से सब यहाँ प सब्सक्राइब किदर हाँ जहाँ पर है वहाँ पर डस्बिन में फेको लोग पानी पी रहे प्लास्टिक उदर ही फेक रहे हैं अरे वाव बीच भी क्या खूब सूरत है यहाँ पर आने के बाद आप लोग बीच देख सकते क्या सुन्दर बीच है यह पहाड है दनवही पर समंदर किनारा है और साफ सुत्रा ऐसा बीच है अच्छा लगा ने शोइब भाई एको लगता है फतीन वाइमरान भाई आते तो जो और अच्छा हो यादा था ड्रोन भी लेते थे आपन इंस्टा 360 से भी लेते थे बैटे सही है हम लोगों ने रा अच्छा बीच है अच्छा लगा यहां पर आकर तो शोइब बाई चलाएगी हमालियन और देखेंगे मैंने तो बोला है कि मुझे इसा लग रहा है कि सॉल वह है बट फिर भी देखेंगे उनसे पूचेंगे और मैं मिट्योर चलाओं और मिट्योर भी काफी कंफरडेबल कि शॉइब बाई आगे और मिट्यार अभी और मिट्योर को व्यू इंजॉई कीजिए आप तो इस सब बाइक भी बहुत प्यारे लगते हैं चलाने के लिए दोनों एक जुसरे के अलग अलग आड़ी चलाने के बाद थोड़ा अच्छा भी लगता है मतब थोड़े हैंड चेंज होते तो तो यह ही माधियन का फाइदा है ओफ्रोडर का आप खड़े हो जाओ पिर वह कुटी नहीं है वह टेंशन ही नहीं है कि यहां पर एक वक्ची मार्केट है चोटा जा देख सबसे मच्ची मार्केट है हुआ है है अ अ हुआ है अ हुआ है जल्दी किदर जाएंगे इंशालला जरूर जल्दी के दर यह तो बस एक शॉट वीडियो थाएंग एक ट्राइल राइट थी इंशालला जाएगी कई तो आज की वीडियो कैसी लगी यह कमेंट करके जरूर बताना अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और प्र करना बस्ट वीडिए में से वी अा पल्दी की अ कावएगी करे एक तोझे टाना जाएंगा आप, यह तो ओदूिए झाएंगी आप si hip informatinkो